किसान भाइयों, एक बार फिर से लेकर आए हैं हम कुछ रोचक तत्व जानकारी। आज हम ऐसे तत्व के विषय में बात करेंगे जिसकी जानकारी किसान को तो नहीं होती मेरे ख्याल से। अभी जैसे धान का मौसम चल रहा है और धान में लोग खाद खतौरा दवाएँ जो कुछ भी डालते हैं वो है कितनी मात्रा में और किस तरीके से डालना चाहिए। और आप जो जिस भी दुकान पे जाकर इसके विषय में बात करेंगे तो आपको क्या करेगा, दुकानदार एक किट उपलब्ध कराएगा। अब उस किट में क्या है, कितनी मात्रा में मैगजीन है, कार्बन है, या फिर जैसे कार्बन तो एक मानक तत्व है और मानक तत्व मिट्टी में पाए जाते हैं, और जैसे मुख्य तत्व हो गया या सूक्ष्म तत्व हो गया, तो उस विषय में किसान को कितनी जानकारी है उसके विषय में हम बात करेंगे। मैं मैं भी एक किसान हूँ और मैं अपने खेत पर खड़ा हुआ हूँ, तो आपको बताऊँगा कि आप दुकान पर जाएँ और अगर दुकानदार आपसे बोलता है कि आप ये किट ले जाओ और इसे डाल दो, आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा, और अगर आप उससे पलट के पूछते हैं कि इस किट में कौन-कौन से तत्व हैं या मुख्य तत्व हैं या सूक्ष्म तत्व हैं, तो ज़्यादा कुछ तो नहीं होगा, लेकिन आपकी उस किट की कीमत थोड़ी बहुत तो कम हो ही जाएगी। तो इस विषय में ज़रूर बात करें। और मैं इन फोटो के द्वारा आपको बताऊंगा कि खास जो मुख्य तत्व या सूक्ष्म तत्व होते हैं वो क्या-क्या होते हैं और उनसे क्या-क्या फ़ायदे हैं। जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को भी दबाइएगा और लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।